नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रेहान है। आज हम अद्भुत lapis lazuli के बारे में जानेंगे। आध्यात्मिक जागरूकता। lapis lazuli अक्सर आध्यात्मिक ज्ञान, आंतरिक शांति और जागरूकता से जुड़ा होता है। ऐसा माना जाता है कि यह आध्यात्मिक विकास को बढ़ाता है और ध्यान प्रथाओं को गहरा करता है। आंतरिक बुद्धि, बुद्धि के पत्थर के रूप में जाना जाता है। lapis lazuli को ज्ञान, सच्चाई और समझ की इच्छा को उत्तेजित करने के लिए माना जाता है। यह व्यक्तियों को उनके आंतरिक ज्ञान और अंतर्ज्ञान तक पहुंचने में मदद कर सकता है। संचार। lapis lazuli गले के चक्र से जुड़ा हुआ है, जो इसे संचार कौशल में सुधार करने, स्वयं को अधिक स्पष्ट रूप से व्यक्त करने और आत्म अभिव्यक्ति को बढ़ाने के लिए फायदेमंद बनाता है। भावनात्मक उपचार। माना जाता है कि यह रत्न आत्मजागरूकता, आत्म अभिव्यक्ति और ईमानदारी को प्रोत्साहित करके भावनात्मक उपचार को बढ़ावा देता है। यह व्यक्तियों को दमित भावनाओं को मुक्त करने और आंतरिक शांति पाने में मदद कर सकता है। बौद्धिक स्पष्टता। ऐसा माना जाता है कि lapis lazuli बौद्धिक क्षमताओं को उत्तेजित करता है, याददाश्त बढ़ाता है और विचार की स्पष्टता को बढ़ावा देता है। यह समस्या समाधान और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में सहायता कर सकता है। रचनात्मकता। कई लोगों का मानना है कि lapis lazuli रचनात्मकता को प्रेरित करती है और कलात्मक अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करती है। इसका उपयोग अक्सर कलाकारों, लेखकों और संगीतकारों द्वारा रचनात्मक बाधाओं को दूर करने और अपनी रचनात्मक क्षमता का दोहन करने के लिए किया जाता है। सुरक्षा। प्राचीन काल में lapis lazuli को नकारात्मक ऊर्जा, मानसिक हमलों और अभिशाप से सुरक्षा प्रदान करने वाला माना जाता था। इसे अक्सर सुरक्षा के लिए ताबीज या ताबीज के रूप में पहना जाता था। शारीरिक उपचार। हालांकि कुछ लोगों का मानना है कि lapis lazuli में शारीरिक उपचार गुण हैं। ऐसा कहा जाता है कि यह श्वसन तंत्र, गले, थायराइड और स्वरयंत्रों को लाभ पहुंचाता है। यह सिरदर्द और माइग्रेन को कम करने में भी मदद कर सकता है। चक्र संतुलन। lapis lazuli गले के चक्र और तीसरे नेत्र चक्र से जुड़ा है। ऐसा माना जाता है कि यह इन ऊर्जा केंद्रों को संतुलित करता है, स्पष्ट संचार, अंतर्ज्ञान और आध्यात्मिक अंतर्दृष्टि को बढ़ावा देता है। आत्म अभिव्यक्ति। lapis lazuli व्यक्तियों को स्वयं को प्रामाणिक रूप से व्यक्त करने और अपनी सच्चाई बोलने के लिए प्रोत्साहित करती है। यह निर्णय के डर को दूर करने और किसी के विचारों और राय में आत्मविश्वास को प्रोत्साहित करने में मदद कर सकता है। भूवैज्ञानिक और भौतिक विशेषताएं। संरचना। lapis lazuli एक चट्टान है जो मुख्य रूप से खनिज लाजुराइट के साथ साथ कैल्साइट, पाइराइट और सोडालाइट जैसे अन्य खनिजों से बनी है। रंग। सबसे बेशकीमती lapis lazuli पत्थर गहरे नीले रंग का प्रदर्शन करते हैं, जिसमें अक्सर सोने के पाइराइट और सफेद कैल्साइट के टुकड़े होते हैं। कठोरता। मोह पैमाने पर lapis lazuli की कठोरता 5 से 5.5 है, जो इसे अन्य रत्नों की तुलना में अपेक्षाकृत नरम बनाती है।
घटना। lapis lazuli मुख्य रूप से अफगानिस्तान में पाया जाता है, जहां हजारों वर्षों से कुछ बेहतरीन गुणवत्ता वाले पत्थरों का खनन किया गया है। यह चिली, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे अन्य क्षेत्रों में भी पाया जाता है। ऐतिहासिक महत्व। प्राचीन उपयोग। lapis lazuli का समृद्ध इतिहास 6000 वर्ष से भी अधिक पुराना है। इसकी सुंदरता और प्रतीकवाद के लिए सुमेरियन, मिस्र, यूनानी और रोमन जैसी प्राचीन सभ्यताओं द्वारा इसे अत्यधिक महत्व दिया गया था। शाही संघ। प्राचीन मिस्र में lapis lazuli का उपयोग आभूषणों, ताबीजों और दफन आभूषणों में किया जाता था। इसे अक्सर राजपरिवार और देवताओं से जोड़ा जाता था, जो शक्ति, ज्ञान और सुरक्षा का प्रतीक थे। कलात्मक उपयोग। वर्णक अल्ट्रामरीन बनाने के लिए lapis lazuli को पीसकर पाउडर बनाया गया था, जिसका उपयोग पेंटिंग के लिए माइकल एंजेलो और वर्मीर जैसे प्रसिद्ध कलाकारों द्वारा किया गया था। प्रतीकवाद और आध्यात्मिक गुण। बुद्धि और सत्य। lapis lazuli को अक्सर बुद्धि का पत्थर या सत्य का पत्थर कहा जाता है, जो आंतरिक दृष्टि, अंतर्ज्ञान और ज्ञानोदय का प्रतीक है। संचार। यह गले के चक्र से जुड़ा है, जो इसे संचार कौशल, आत्माभिव्यक्ति और ईमानदारी को बढ़ाने के लिए फायदेमंद बनाता है। आध्यात्मिक जागरूकता। माना जाता है कि lapis lazuli आध्यात्मिक विकास को प्रोत्साहित करता है, ध्यान प्रथाओं को गहरा करता है और आंतरिक शांति और जागरूकता को बढ़ावा देता है। सुरक्षा। प्राचीन काल में lapis lazuli को नकारात्मक ऊर्जा, मानसिक हमलों और अभिशाप के खिलाफ एक सुरक्षात्मक पत्थर माना जाता था। उपयोग और अनुप्रयोग। आभूषण। lapis lazuli का उपयोग आमतौर पर इसके आकर्षक रंग और ऐतिहासिक महत्व के कारण अंगूठियों, हार, कंगन और बालियों जैसे गहनों में किया जाता है। सजावटी वस्तुएं। इसका उपयोग इसकी सुंदरता और प्रतीकवाद के लिए नक्काशी, मूर्तियों और जड़ाई जैसी सजावटी वस्तुओं में भी किया जाता है। आध्यात्मिक अभ्यास। बहुत से लोग ध्यान, चक्र संतुलन और ऊर्जा उपचार जैसे आध्यात्मिक उद्देश्यों के लिए lapis lazuli का उपयोग करते हैं। ऐतिहासिक कलाकृतियां। lapis lazuli की कलाकृतियां और वस्तुएं दुनिया भर के पुरातात्विक स्थलों में पाई गई हैं, जो प्राचीन संस्कृतियों और उनकी मान्यताओं के बारे में जानकारी प्रदान करती हैं। देखभाल और रखरखाव। अपेक्षाकृत नरम प्रकृति के कारण lapis lazuli को सावधानी से संभालना चाहिए। कठोर सामग्री से इस पर खरोंच या क्षति हो सकती है। कठोर रसायनों, एसिड और अत्यधिक तापमान के संपर्क से बचें, क्योंकि वे पत्थर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। lapis lazuli के गहनों को हल्के साबुन और पानी से साफ करें। गंदगी और मलबे को धीरे से हटाने के लिए मुलायम ब्रश का उपयोग करें।
अच्छी तरह धोएं और एक मुलायम कपड़े से थपथपाकर सुखा लें। प्राचीन मिस्र। प्राचीन मिस्र में lapis lazuli को अत्यधिक महत्व दिया जाता था और यह राजघराने, देवताओं और उसके बाद के जीवन से जुड़ा हुआ था। ऐसा माना जाता था कि इसमें सुरक्षात्मक गुण होते हैं और इसका उपयोग अक्सर आभूषणों, ताबीजों और दफन आभूषणों में किया जाता था। lapis lazuli देवी आइसिस और आकाश देवी नेट से संबंधित थी। यह स्वर्ग का प्रतीक है और फिरौन के अंतिम जीवन की यात्रा को सुविधाजनक बनाने के लिए उनके दफन मुखौटों में इसका उपयोग किया जाता था। धार्मिक कला और कब्र चित्रों में उपयोग किए जाने वाले जीवंत नीले रंगद्रव्य अल्ट्रामरीन को बनाने के लिए पत्थर को पाउडर में भी मिलाया गया था। मेसोपोटामिया और सुमेर। lapis lazuli का प्राचीन मेसोपोटामिया और सुमेर में धार्मिक महत्व था, जहां इसे देवी देवताओं से जोड़ा जाता था। इसे शक्ति, बुद्धि और दैवीय अनुग्रह का प्रतीक माना जाता था। सुमेरियों का मानना था कि lapis lazuli में जादुई गुण होते हैं और यह इसे पहनने वाले को आशीर्वाद देता है। lapis lazuli का उपयोग अक्सर धार्मिक अनुष्ठानों के साथ साथ मंदिरों, मूर्तियों और धार्मिक कलाकृतियों की सजावट में भी किया जाता था। प्राचीन ग्रीस और रोम। lapis lazuli को प्राचीन ग्रीस में सेफिरस के नाम से जाना जाता था और यह देवी एफ्रोडाइट से जुड़ा था। प्राचीन रोम में यह बृहस्पति से जुड़ा था और माना जाता था कि यह सौभाग्य और सुरक्षा लाता है। lapis lazuli का उपयोग आभूषणों, कैमियो और इंटेग्लियो में किया जाता था, जो अक्सर पौराणिक दृश्यों या धार्मिक प्रतीकों को चित्रित करते थे। ईसाई धर्म। lapis lazuli का उल्लेख बाइबल में किया गया है, विशेष रूप से यरूशलेम के स्वर्गीय शहर के वर्णन में। रहस्योद्घाटन की पुस्तक में नए यरूशलेम की दीवारों को जैस्पर से बना बताया गया है और शहर साफ कांच की तरह शुद्ध सोने का था, प्रकाशित वाक्य 21:18-21। जबकि lapis lazuli का विशेष रूप से उल्लेख नहीं किया गया है, इसका गहरा नीला रंग आकाशीय या दैवीय से जुड़ा हो सकता है। बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म। बौद्ध धर्म में lapis lazuli औषधि बुद्ध के साथ जुड़ा हुआ है, जिन्हें अक्सर उपचार अमृत से युक्त lapis lazuli जार पकड़े हुए चित्रित किया जाता है। यह उपचार, ज्ञान और आत्मज्ञान का प्रतीक है। हिंदू धर्म में lapis lazuli गले के चक्र, विशुद्ध से जुड़ा हुआ है, जो संचार, आत्माभिव्यक्ति और आध्यात्मिक सत्य को नियंत्रित करने वाला माना जाता है। इस्लामी परंपराएं। इस्लामी कला और संस्कृति में lapis lazuli का ऐतिहासिक महत्व है। इसका उपयोग मस्जिदों, महलों और पांडुलिपियों की सजावट में किया जाता था, खासकर इस्लामी स्वर्ण युग के दौरान। इस्लामी विद्वान और कलाकार lapis lazuli को उसके गहरे नीले रंग के लिए महत्व देते हैं, जो स्वर्ग का प्रतीक है और अक्सर धार्मिक ग्रंथों और वास्तुकला में खगोलीय रूपांकनों और सुलेख को चित्रित करने के लिए उपयोग किया जाता था।
पूरे इतिहास में विभिन्न धार्मिक परंपराओं और संस्कृतियों में lapis lazuli को दैवीय कृपा, ज्ञान, सुरक्षा और आध्यात्मिक ज्ञान के प्रतीक के रूप में प्रतिष्ठित किया गया है। इसके गहरे नीले रंग और झिलमिलाते सुनहरे धब्बों ने विस्मय और श्रद्धा को प्रेरित किया है, जिससे यह स्थायी धार्मिक महत्व के साथ एक पोषित रत्न बन गया है। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक और कमेंट भी करें। मेरी सामग्री को बेहतर बनाने के लिए मुझे प्रतिक्रिया दें।